Hello students, this is Aditya God. आज हम ताल रूपक की जो हमने लेकारी लिखी थी एक गुन की, उसको हम ताली पर लगा कर देखेंगे, हाथ पर ताली किस तरह से लगाई जाती है. तो एक बड़ जल्दी से हम इसको रिवाइज कर लेते हैं, रूपक ताल में साथ मात्रे होती हैं, तीन विभाग होते हैं, चौथी और चटी मात्र पर इसकी ताली मानी है हमने, और पहली मात्र पर इसको हमने खाली माना है. रूपकताल की पहली मात्रा ताली मानी जाए या खाली मानी जाए इसे लेकर संकितकारों में मत्वेध है विवाद है हमने यहाँ पर रूपकताल की पहली मात्रा को खाली माना है तो रूपकताल के बोल है ती ती ना धी ना धी ना धी ना पहले विभाग में तीन मात्रा है दूसरे विभाग में दो मात्रा है और तीसरे विभाग में भी दो मात्रा है मुझे उमीद है कि आप लोगों ने रूपकताल के बोलों को याद कर दिया होगा रूपकताल के बोल इस प्रकार है ती ती ना धी ना धी ना तो आएए अब हम इसकी ताली जो है लगा कर देखते हैं ताली पे यहां पे हम पहले विभाग में तीन मात्रा हैं ती ती ना तो ती ती ना में जो हमारी पहली मात्रा है वो खाली है समका चिन है लेकिन ये खाली मानी है तो खाली हम कैसे दिखाते हैं आपको यह पता है खाली को हम सीधे हाथ को एक तरफ ले जाके दिखाते हैं ती इस तरह से तो पहली मातरं अमने खाले दिखाई ती, ती के बाद फिर इसी विबाग में दो और मात्रा पचही है ती ना, तो यह ती या को हम अलग अलग फिंगर्स पर काउंट करेंगे, ती ना, दो अलग अलग फिंगर्स को दो मात्रा हैं और चौती मात्रा पे यहां पे ताली है धी ना तो धी पे हम ताली बजाएंगे और ना को हम फिंगर पे शो करेंगे किस तरह से धी ना एक फिंगर पे शो किया तो पहले हम इन दोनों विभाग की मात्रों को एक पार दुबार से कंबाइन करके देखेंगे ती ती ना धी ना इसी प्रकार से अब यहां पर जो तीसरी आपका जो विभाग है तीसरी विभाग में भी दो मात्रा हैं और बोल है धी ना तो छटी मात्रा पर जो धी का बोल है इस पर हमारी दूसरी ताली आएगी और ना को हमने फिंगर पर शो करना है कैसे धी ना तो शुरू से आखिर तक हम एक बार इसको combine करके देखते हैं ती ती ना धी ना धी ना तो यह आपकी एक गुन की ताली थी एक बार दुबार से देख लिजिए ती ती ना धी ना धी ना तो आप इसका परिचे और इसके जो बोल है उसको अच्छे से याद कीजिए और एक गुन की ताली को आप लगा कर देखिए आईए अब आगे हम इस ताल की दुगुन को किस प्रकार लिखते हैं वो करके देखते हैं तो रूपक ताल की हम आज यहां पर दुगुन की लेकारी करके देखेंगे कि रूपक ताल की दुगुन की लेकारी किस प्रकार की जाती है तो दुगुन में हम क्या करेंगे सबसे पहले हम रूपक ताल के बोल लिखेंगे ती ती ना धी ना धी ना यहाँ पर रूपक ताल के बोल हमने एक बार लिख लिए ती ती ना धी ना धी ना अब आपको जैसे कि पता है पहले भी हमने जो आपको जपताल पढ़ाई थी तो उसमें भी हमने पताया था कि दुगुन में किसी भी ताल के बोल दो बार आते हैं तो यहाँ पर अभी हमने ताल के बोल एक पर पूरी तरह से लिखा है, ती, ती, न, धी, न, धी, न, अब हम दुबारा से, स्टार्टिंग से एक बार और इस ताल के बोल यहाँ पर बिना कोई gap दिये, लिखना शुरू करेंगे, ती, ती, न, धी, न, धी, न, अब यहाँ पर हमने रूपक ताल के जब बोल हैं, उनको दो बार लिख लिया है, ती, ती, न, धी, न, धी, न, एक बार हो गया, ती, ती, न, धी, न, धी, न, यहाँ पर दो बार हो गया, अब हम हर जो दो बोल हैं, उनका गुरूप बनाएंगे, यह दो बोलों का एक गुरूप बन गया, फिर उसके आगे के जो दो बोल हैं, तीसरा गुरूप बना दिया, फिर उसके जो आगे हैं, उसका चौथा गु गुरूप बनाने के लिए हम बोलों के नीचे समी सरकल को यूज करते हैं अब हर गुरूप को उसकी मात्रा लिख देंगे मात्रा के आगे हम हर गुरूप के उपर उसकी मात्रा लिख देंगे जैसे पहले गुरूप पर फिर यहां लिख दिया टू यहां तीसरे में लिखा हम हमने 5, यहां लिखा हमने 6, और यहां लिख दिया हमने 7, हर गुरुप को उसकी हमने मात्राइं दे दी, पहला दूसरी मात्रा, तीसरी, चौथी, पांचवी, छटी, साथवी, अब आपको याद है कि चिन में 1 की नीचे क्या आएगा? क्रोस, और इसकी जो ताली है, पहली ताली या दूसरी ताली, कांसी मात्रा पे आएगी? चौथी मात्रा पे, दूसरी ताली मैंने क्यूं बोला यहां पे? क्योंकि पहली मात्रा को हम ताली भी मान सकते हैं, और खाली भी मान सकते हैं, अगर पहली मात्रा यहां पे ताली मानी गई है तो दूसरी टाली कहा हो गई? 4 के nie निचे, तो 4 के निचे हमने लिग दिया 2 और तीसरी टाली है इसकी6 के निचे तो 6 के निचे हमने लिग दिया 3 अब जिस मातरा पीचीन आया है उससे पहले जो है विभाग कर देंगे तो पहले विभाग में तीन मात्राएं हैं तो तीन मात्राओं के बाद यानि कि तीन गुरुप के बाद यहाँ पे हम उसके विभाग बना देंगे और ऐसे ही दूसरे विभाग में दो मात्राओं हैं तो दो मात्राओं के बाद दो जो हमारे गुरुप हैं उनके बाद हम यहां विबाग कर देंगे तो इस तरह से आपकी यह दुगुन पूरी हो गई है पहले हमने क्या किया रूपक ताल के बोल लिख लिए ती तीना धीना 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 फिर उसी के आगे दुबारा लिखा उसके उपपर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, फिर हमने या तो आप चिन लगा लिजिए अगर आपको याद है कि चिन किसमर है और अगर आपको चिन याद नहीं है और आपको ये पता है कि किस विभाग में कितनी मात्रा आती हैं तो आप उसके विभाग बना लिजिए तो पहले विभाग म तो आज का टॉपिक आपका ही फिनिश होता है आज आप रूपक ताल के परीचा को याद किजिए उसकी एक गुन की ताली को बजा कर देखे हाथ पे उसको प्रैक्टिस कीजिए वीडियो को देखकर और दुगुन को लिखने की प्रैक्टिस कीजिए नेक्स क्लास में कल हम रूपक ताल की तिगुन आपको लिखना सिखाएंगे कि तिगुन किस तरह से लिखे जाती है और उसके बाद उसकी चौगुन लिखना सिखाएंगे तो आप इसको पहले प्रैक्टिस कीजिए फिर हम इसको नेक्स क्लास में आगे बढ़ाते हैं धन्यवाद